उनका टेस्ट होना चाहिए किको किसी ड्रग का कंसम्शन करते हैं वो जिस हालत में वो पार्लिमेंट में पहुंच कर जिस तरह की वो बदहवास बाते करते हैं जो तो रखते होना चाहिए या वो शराब की नशे में या वो ड्रग की नशे में जो है वो संसत में पहुंचते ह प्रधान मंत्री चुना जाता है तो वो डेमोकरसी का क्या रिस्पेक्ट नहीं करते हैं? क्या कोई जेंडर या कोई एज या कोई वर्ग या कोई जाती देखके क्या प्रधान मंत्री चुना जाता है? तो इस तरह की जो वो ओची बाते करते हैं और हमेशा जो है वो संभीधान को ठेस पहुचाते हैं? हमेशा उनके बातों से सम्मीधान को ठेस्ट पहुचाते, तो अब क्या एज देखके या जेंडर देखके प्रदानमंत्री चुना जाएगा, क्या तो फिर कल को वो बोलेंगे कि की स्किन कलर से प्रदानमंत्री चुना जाएगा, तो उनको रिस्पेक्ट नहीं है लोग तरत कि कल भी उनने वहाँ पे कॉमेडी शो किया अगर आप देखें कोई उनमे कोई गरिमा नहीं है कल वहाँ जाके वो कह रहे थे कि हम जो है हम शिव जी की बारात हैं और ये जो है चक्रवियू है तो आप मुझे तो लगता है कि उनक मैं शॉक्ट हो गई कि इस तरह की के ये जो ये कॉम्पिटीशन है ये शिव जी की बारात और चक्रवियू में है ये बात से आपको नहीं लगता है कि किसी इनसान का जो है वो ड्रग टेस्ट होना चाहिए जो इस तरह की बात करता है मुझे तो लगता है होना चाहिए या वो शराब की नशे में या वो ड्रक्स के नशे में जो हैं वो संसद में पहुचते ये एक अच्छी बात नहीं है आप मैं कहा रही हूँ कि जो कोई इनसान ऐसे बात करते हैं कि जो ये जो ये जो कॉंपिटिशन है ये शिवजी की बारात और चक्र व्यू के बीच में है आपको लगता है कि कोई इनसान अपने अपने होश और हवास में ऐसी बात कर सकता है मुझे नहीं लगता कोई इसकी बिटिया ने ओलंपिक गेम्स में ब्रॉंज मेडल लेकर किया है भारत का खाता भी खुली है यह देखे भारत के लिए जो है यह बहुत ही गर्व की बात है ह और आई थिंक हम हर खिलाड़ी पे दो से तीन तीन चार चार क्रोड तक भी जो बात है जो है सरकार जो है वो स्पेंट कर यह बाकि जैसा मेरे कुईन फिल्म में डालॉग है कि इंडियन सबसे बेस्ट है हर चीज में इंडियन बेस्ट है बस एक गवर्मेंट का साथ हुआ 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 है